हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टु मदर मेड चैनल नमस्कार आप लोग का स्वागत हैं मदर मेड चैनल में फ्रेंज आज का टॉपिक है लिब ग्लॉस फ्रेंज कभी-कभी मन करता है कि मेकप नहीं करें फेस में एक सिंपल लुक रखें तो उस टाइम अगर आप लिब ग्लॉस पाइए तो फेस में बहुत अच्छा लगता है औड आप इस में त्रांस पारेंट वाला बनायेंगे जो सिंपल लगाये तो युक्त बहुत अच्छे लगते हैं और अगर इसमें आप कलर मिलाके बनाएंगे लाइट कलर जिसे रेड या पिंग तो उससे और भी लिप्स अच्छे लगते हैं और जो अच्छे आज हम बनाएगे लिप्स अभी साट करते हैं क्यों मैं दो तरह के सिखा रही हूं आज एक हाउस वाइब के लिए और एक जो बिज्शनिस करते उनके लिए तो फ्रेंस स्टार्ट करते हैं लिप क्लॉस बनाना यह जो मैं बना रही हूँ यह लेडिस अराम से बना सकती हैं घर पे उनको यह सारा समान घर पे अराम से मिल जाएगा देखिए इसमें क्या यूज करते हैं यह वैसलीन है इसको थोड़ा सा लेंगे देखिए दीख रहा होगा आपलोंको फिर इसमें थोड़ा सा ओलीव ओल मिला लेंगे एक्स्ट्रा वर्जिन ओलीव ओल मिलाएगा तो बेटर है और थोड़ा सा मिलाना मैं क्वांटिटी सारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी फिर इसमें थोड़ा सा आलमंड ओल फिर इसको मिक्स कर लेंगे देखिए अब इसमें थोड़ा सा कोई फ्रेक्रेंस मिला लेंगे जैसे स्ट्रॉबरी मिलाएए चॉकलेट मिलाएए वेनला जो आपको खुश्बू पसंदे वो मिला लीजे तो मैं ये खुश्बू मिला दे रही हूँ स्ट्रॉबिडी की बहुत प्यारी खुश्बू आ रही है ये ट्रांस्परेंट है इसमें आप थोड़ा सा अगर आपको ट्रांस्परेंट रकना है तो ट्रांस्परेंट रक लेजी और इसमें आका को थोड़ा से ग्लीटर डालना है तो परल पाउडर आता है या आपके पास कोई भी ग्लीटर पाउडर हो तो इसमें आप डाल सकती है यह मैं थोड़ा से डाल दे रही हूँ इसमें पर यह ट्रांस्पेरेंट लिप ग्लॉस बन गया है इसमें आप थोड़ा कलर भी डाल जकती है यह विल्प कंडुड फइक है तो कि यह तयार है लिब ग्लॉस में हकरो कलर मिलाना लाना तो हल्का सा को प्लना लेजिए आपके पास कोई भी लिपस्टिक हो जो शेट आपको बनाना हो वह शेट की लिपस्टिक थोड़ी सी डाल दीजे जिसे बेसे तो यहीत थोड़ासा डा लिप्लोस में बहुत डार्क कलर नहीं होता है बहुत लाइट होता है इसलिए थोड़ा सा ही मिलाएगा कोई भी जो आपको शेट पसंद है लिप्स्टिक का वह कलर मिलाएगा तो देखिए बन गया है अब मैं इसका आपको लगा कर दिखाती हूँ थोड़ा अब देखिए बन गया है और मैंने इसको कंटेर में फिल कर लिया है आपके पास कोई कंटेर लिप ग्लॉस का हो तो उसमें आप फिल कर लिजेगा इसमें भी बहुत अच्छा रहता है और आप इसकी जो इसको थोड़ा सा और पतला या थोड़ा घार अपने हसाब से कर सकते ह जैसा अप लाइक करते हैं अगर आपको थोड़ा पतला चाहिए तो थोड़ा सा ओइल ज्यादा मिला देजिए वैसलीन कम मिलाई तो फ्रेंज आप डिफरेंट डिफरेंट शेट में बनाए लिप ग्लॉस और एक ट्रांसपेरेंट भी बहुत अच्छा लगता है अब मैं दूसरा एक और मैथट बनाऊंगी जो बिजनेस करते हैं लोग उनके लिए फ्रेंज लिप ग्लॉस का बिजनेस बहुत प्रॉफिटेबल है बहुत सस्ता बन जाता है यह और बहुत ज्यादा कॉसली मिलता है मार्किट में तो आप इसका बिजनेस करिए इसमें देखिए क्या डालते हैं यह है सॉफ्ट पेराफिन इसे पेट्रोलियम जैली भी बोलते हैं यह ले लिजे लिक्विट पेराफिन यह एक लिक्विट फॉर्म में आता है यह भी मार्किट में असानी से मिल जाता है यह दोनों ही मिक्स करना है मैंने थोड़ा सा पेट्रोलियम जैली ली है फिर थोड़ा सा इसमें लिक्विट पेराफिन डालेंगे फिर मिक्स कर लेंगे अउर है यह लोड़三 वे लोड़ा है याज़ चेश Finnish ही में तह्में प्हा सक्ने लोड़ा चेश्टने फिर इसमें आप जो खुश्वू डालना चाहते हो डाल लीजे वैनिला, स्ट्रोबेरी, चॉकलेट, रोज जो भी खुश्वू इसमें आप डाल लीजे और वैसे यह तयार है बन गया है अब इसमें आप अगर इसको परल पाउडर इसमें डालेंगे तो गलिट्रा इसमें आ आपके पास कोई दूसरा हो गलिटर तो आप वह भी डाल सकते हैं दूसरे कलर का हो तो वह भी आप डाल सकते हैं यह मेरे पास सिल्वर कलर का है मैंने वही डाला है इसमें तदे कि इसमें कितनी शाइन आ गई है फिर इसमें आप कोई भी ओईल बेस कलर मेरा दीजे हलका सा पिंक रेड बहुत हलका सा और यह लिप ग्लोस तैयार है देखिए तो देखिए मैं इसको लगा के दिखाती है अपने हाथ में दीखे रहा है आपको कितनी अच्छा बना है अब मैं इसमें कलर मिला के कर दिखाती हूं देखिए मैं इसमें कलर मिला लिया है और देखिए कंटेनर में फिल कर दिया है यह कितना अच्छा लग रहा है अब मैं आपको लगा के दिखाती हूँ देखिए कितना अच्छा लग रहा शाइनी आप इसको अलग-अलग शेड में बनाईए और सेल करिए उसमें भर के कंटेनर में आप लोग लिप ग्लोस बनाईए और यूज करिए और आप लोग को अगर अच्छा लगे तो प्लीज उसका फीडबेक दीजे मुझे बहुत जादा फीडबेक का इंतजार रहता है और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए आप यह शेर करिए अपने फ्रेंड्स को और लाइक करिए और प्लीज सब्सक्राइब करिए मेरा चैनल तो फ्रेंड्स पर मिलेंगे दूसरे किसी वीडियो में तब ते कि लिए बाई